हम अकसर युग निर्मान की बात करते हैं, पर जिस देश का युवा पेरोजगार हो, सडकों पर अपनी जिंदगी बसर कर रहा हो, उस देश का भवश्य क्या हो? जहां महिलाओं को आज भी रूडी वादी सोच के चलते घर में कैद करकर रखा हो सोचो उस देश का भविश्य क्या होगा और हमें जरूरत है देश की कमजोर नीव पर काम करने की तब ही हम पहतर कल की बात कर सकते हैं देश की फाउंडेशन को स्ट्रॉंग करने की कोशिश ही है आरो फाउंडेशन की एक ऐसी फाउंडेशन जो पिछड़े वर्ग के लोगों के लिए काम कर रही है यहां बेरोजगार यूवोको को ना केवल कम्प्यूटर कॉर्स कराया जाता है बलकि इनकी पस्नालटी डवलप्मेंट की क्लासिस भी दी जाती है संस्ता ऐसे यूवोको की नौकरी लगवाने में भी मदद करती है जो टालेंटेट तो है लेकिन कहीं न कहीं प्रेजेंटेशन स्किल्स में कमजोर है साथ ही संस्ता कई ऐसे सेंडर्स भी चलाती है जहां लड़कियां ना केवल बढ़ पाए बलकि उन्हें वोकेशनल ट्रेनिंग भी दी जाती है वो कटिंग, टेलरिंग, ब्यूटेशन जैसे कॉर्स सीखती है ताकि वो खुद अपने पैरों पर खड़ी हो सके गरीमा एक हमारा प्रोजेक्ट है गरीमा प्रोजेक्ट मेंली अधिकतर महिलाओं के लिए है इन महिलाओं को जिसमें की बहुत सारी हाउसवाइस भी होती हैं बहुत सारे यंग लड़कियां हैं गरीब परिवारों से ये लोग हैं अधिकतर BPL परिवारों से हैं या फिर गरीबी में रह रहे हैं उन लोगों को जो की अफोर्ड नहीं कर सकते हैं इस टाइप की जो हम उनको स्किल्स देते हैं यहां आके वो अलग-अलग तरह की स्किल्स सीखते हैं जैसे की कटिंग टेलरिंग है एम्रॉइडरी है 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 हैंड अगर्वत्ती मेकिंग है इस तरह के हम लोग कोर्सेज इनको कराते हैं और यहां से कोई ना कोई होना रत्वा कला सीख कर यह लोग आगे जाकर उसका उपयोग करते हैं और अपने लिए चार पैसे कमाकर अपने परिवारों में आमदनी बढ़ाती हैं और आगे बढ़ती है यह गरिमा प्रोजेक्ट के हमारे आज की डेट में करीब 25 सेंटर्स चल रहे हैं डिफरेंट लोकेशन पर आरो फाउंडेशन के प्रोजेक्ट गरिमा का एक ऐसा ही मकसद है कि लड़कियां घर की चार दिवारी से बाहर निकलें और अपने जिन्दिगी को बहतरी की तरफ ले जाएं आरो ने अपने कदम बढ़ाए और अपने प्रोजेक्ट पड़ो और बड़ो के जरिये ऐसे बच्चों को शिक्षा देने का फैसला किया जो ना केवल गरीब हैं बल्कि जिन्नों ने कभी स्कूल को देखा तक नहीं आज की डेट में हमारे पास 6,000 ऐसे बच्चे हैं लगभग 200 सेंटर्स हैं दिल्ली और एंसी आर में जहां 6,000 बच्चे इस प्रकार के एकत्रित होते हैं अलग-अलग सेंटर्स में और उनको हम स्कूल में दाखिल कराते हैं इन बच्चों को जनरली जो हैं वो कोड़ा बीनने का काम करते हैं कुछ बच्चे स्ट्रीट में माबाप नहीं हैं और फंस हैं कुछ बच्चे स्ट्रीट चिल्रन हैं कुछ बच्चे टी स्टॉल्स पे काम करते हैं चाइल लेबर हैं कुछ बच्चे हैं जो गरीब तबके क जिनकी माएं घरों में काम करती हैं, उनके पिता ड्राइवर्स हैं, और बहुत ही difficult circumstances में बच्चे आते दिक गरीबी में रह रहे हैं, slums में रहते हैं, और कभी स्कूल नहीं गए हैं, इन बच्चों को हम लोग अपने सेंटर्स में लेकर आते हैं, यहाँ पर हमारी educators उनको अच्छी शिक्षा देती हैं, और यह देखती हैं कि वो किसी भी प्रकार से कुछी महीनों के अंदर स्कूल में दाखिल हो जाएं. आरो ने अपना सफर पाँच सेंटर्स के साथ नॉड़ा में शुरू किया था, पर अपनी महनत और लगन से इस foundation ने यह साबित कर दिया कि अगर कदम किसी नेक काम के लिए बढ़ाएं जाएं तो मन्जिल जरूर मिलती है. आरो का जो मेन फोकस है वो BPL, बिलो पावर्टी लाइन के लोगों के लिए है. आप लोग जानते होंगे शायद कि बिलो पावर्टी लाइन जो है, वह वो लोग हैं जो कि 50,000 से कम सालाना आमदनी पर निर्वा करते हैं. ऐसे लोग अभी भी भारत वर्ष में लगबग 6 करोड से अधिक लोग जो हैं वो BPL पावर्टी लाइन परिवार हैं. 6 करोड परिवार का मतलब है कि लगबग 30 करोड लोग ऐसे हमारी 100 करोड की अबादी में जो अभी भी पावर्टी लाइन से नीचे अपना निर्वा करत हैं ऐसे लोगों पर हमारा ज्यादा फोकस रहता है उन बच्चों को हम लोग आगे बढ़ाना चाहते हैं अपने साथ जोड के लेकर आते हैं हमारे सारे प्रोग्राम में गरीमा हुआ उड़ान है या फिर पड़ो और बढ़ो है उसमें हम अधिक से अधिक फोकस बीपेल प फिर करिक जय आते हैं लोगो खाटक।